Jai hanuman gyan gun sagar, जय कपीस तिहु लोक उजागर, जय।
सत्य में hanuman जी तो इस युद्ध कला में अत्यंत ही पारंगत है।
आप मुझे देखिए और फिर सीखिए। अब आप प्रयास कीजिए, कीजिए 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 प्रयास शत्रुघ्न भैया।
hanuman जी, मैं ये नहीं सीख सकूंगा।
शत्रुघ्न भैया, Ram नाम की शक्ति तो सब कुछ संभव बना देती है। Ram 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 Ram. शत्रुघ्न भैया, आप मेरे उदर पर प्रहार कीजिए।
hanuman जी, ये क्या कह रहे हैं आप? मैं आपके उदर पर प्रहार नहीं कर सकता।
शत्रुघ्न भैया, ये तो आपके प्रशिक्षण का भाग है। अपनी संपूर्ण शक्ति से मेरे उदर पर प्रहार कीजिए। देखा आपने, उचित मांसपेशियों की उचित शक्ति से हम कोमल उदर को भी कठोर बनाकर अपनी रक्षा कर सकते हैं। मल्ल युद्ध और कुछ नहीं, सही मांसपेशियों से उचित प्रभाव उत्पन्न करना ही मल्ल युद्ध है। आपको मैं दिखाता हूं। आप सूर्यदेव को प्रणाम कीजिए। अब आप धरती माता को प्रणाम कीजिए।
अब पुनः सूर्य देव को प्रणाम कीजिए।
hanuman जी, आप मेरे साथ क्रीड़ा कर रहे हैं क्या?
सूर्य देव को प्रणाम कीजिए। धरती माता की आशीष रूपी मिट्टी अपने मस्तक पर मलिए। अब आप अपनी ऊर्जा को केंद्रित करना सीख गए हैं। बस अब आपको कुछ दाव ही सीखने हैं। उस दुष्ट लवनासुर को परास्त करने के लिए इतना पर्याप्त है शत्रुघ्न भैया।
हाँ hanuman जी, आज हम उस दुष्ट को गिरा कर ही रहेंगे।
ये जल लीजिए शत्रुघ्न भैया। इस जल में आपको कुछ दिखाई दे रहा है क्या?
हाँ hanuman जी, मुझे लवनासुर के शूल का प्रतिबिंब दिखाई दिया।
इस शूल को लेकर हमें अनेक संकेत प्राप्त हो चुके हैं। सर्वप्रथम महाराज दशरथ ने सावधान किया
आज भी वो असुर जीवित है, अपने दिव्य शूल के बल पर, अपने छल के बल पर।
और अब आपने स्वयं इसका प्रतिबिंब देखा।
इसका तो मात्र एक ही अर्थ है, आज रात्रि लवनासुर आप पर भी अपने शूल का वार करने वाला है। मुझे इस शूल का कोई उपाय करना होगा।
आप उचित कह रहे हैं। मल्लयुद्ध में यदि मैं उसे पछाड़ने लगा तो मुझे विश्वास है कि वो अपने शूल का प्रहार मुझ पर अवश्य करेगा, जैसे उसने महाराज मंधाता पर किया था।
उसे शूल का प्रयोग करने से मैं रोकूंगा।
किंतु कैसे? वो तो अपने दिव्य शूल को मंदिर में छिपा कर रखता है और उसके सिवाय उस शूल को कोई उठा भी नहीं सकता।
मैं कोई न कोई उपाय अवश्य ढूंढ लूंगा, किंतु उस असुर को आज रात्रि के युद्ध में उस दिव्य शूल का उपयोग कदापि नहीं करने दूंगा। ये लवनासुर कहीं मुझे देख ना ले, मैं मंदिर के घंटे में छिप जाता हूं।
एक क्षण के लिए लगा जैसे कोई मेरा पीछा कर रहा हो। ये मंदिर का घंटा क्यों नहीं बज रहा?
ओह, तो पुरोहित जी यहीं उपस्थित हैं, ध्यान मग्न हैं।
महाराज लवनासुर, आइए महाराज।
ये mahadev का दिव्य शूल। हाँ, मुझे त्रिलोक विजेता बनने से कोई नहीं रोक सकता।
महाराज, आपका राजपुरोहित होने के नाते मेरा सुझाव है कि आज रात्रि के युद्ध में आप अपना शूल अवश्य ले जाएं, क्योंकि मुझे आभास हो रहा है कि आज आपको इसकी आवश्यकता होगी।
राजपुरोहित जी, आपने तो मेरा कार्य और कठिन कर दिया।
अर्थात इसके उपयोग का पुनः समय आ गया है राजपुरोहित जी। तो विधि अनुसार इसके अभिषेक के लिए मैं जल ले आता हूं, जिससे ये शूल मेरे द्वारा इसे उठाने की अनुमति दे दे।
मैं क्या करूं, अब कैसे रोकूं इसे? आज तो शिव चौदस है, अब तो भोले बाबा ही पार लगाएंगे, किंतु कहीं ये अनुचित तो ना होगा।
कभी कभी बड़े उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए छोटी छोटी भूलों की अपेक्षा करनी पड़ती है।
इन राजपुरोहित जी के कारण ही कार्य कठिनाई उत्पन्न हुई है, तो अब इनकी ही सहायता से वो दूर भी होगी। श्री राम, श्री राम, श्री राम। Ram नाम के प्रभाव से तो राजपुरोहित जी गहरे ध्यान में चले गए। अब मैं अपनी युक्ति लगाता हूं। प्रतीत हो रहा है लवनासुर आ गया, शीघ्र ही कुछ करना होगा मुझे।
ठहरिए राजन, आज आपका इस शूल को अपने साथ ले जाना सर्वथा अनुचित होगा,
राजपुरोहित जी, आपने तो बात ही उलट कर दी। क्या हो गया है आपको? कुछ समय पूर्व ही तो आपने कहा था कि आज के युद्ध के लिए इस शूल को ले जाना उचित होगा, किंतु अब आप कह रहे हैं अनुचित है। क्यों?
क्योंकि मुझे अभी अभी स्मरण हुआ कि आज शिव चौदस है। यदि आज की रात्रि किसी भी शिव अस्त्र का प्रयोग किया जाए तो वो शक्तिहीन हो जाएगा, किंतु यदि आज आप इस शिव अस्त्र को इस शिवलिंग की छत्र छाया में छोड़ देंगे तो इसकी शक्ति कई गुना बढ़ जाएगी। किंतु उस महाबलशाली योद्धा के लिए जिसकी प्रशंसा चारों दिशाओं में गूंज रही है, यदि आज आप इस शूल को ले जाना चाहते हैं तो ले जाइए, क्योंकि अपनी रक्षा तो सर्वोपरि है ना राजन।
ना तो वो शक्तिशाली है ना बलशाली है। उस दुर्बल योद्धा से मुझे युद्ध करने के लिए इस शूल की कोई आवश्यकता नहीं है।
कहीं लवनासुर पंडित जी को देख न ले।
अपने स्थान पर स्थिर रहिए राजन, तनिक भी मत हिलिए। मेरा कहने का अर्थ है कि इस शूल को कल के सूर्योदय के पूर्व तनिक भी हिलाया तो ये शक्तिशाली बनने के स्थान पर ये शक्तिहीन हो जाएगा।
उचित है, उचित है ये। मुझे त्रिलोक विजेता बनने के लिए इस शूल की शक्ति में और वृद्धि चाहिए, और वृद्धि। रही बात उस रघुवंशी की, तो उसे तो मैं अपने इन हाथों से मसल दूंगा, इन हाथों से।
तब विलंब मत कीजिए राजन, सूर्यास्त हो रहा है, शीघ्र जाइए, अन्यथा कहीं वो महाबलशाली शूरवीर सूर्यवंशी रघुवंशी ये ना समझ बैठे कि आप उससे डर गए।
उसे बलशाली तो ऐसे बुला रहे हैं पुरोहित जी जैसे ये मेरे नहीं उस रघुवंशी के पुरोहित हों। अभी ज्ञात हो जाएगा कि कौन बलशाली है और कौन बलहीन।
अब कल सूर्योदय तक तो मैंने इसे इसके शूल से दूर कर दिया है। बस अब शत्रुघ्न भैया इसे आज के युद्ध में पराजित कर दे।
तुम्हारा अंत कर मैं शीघ्र ही अपने पूर्वज महाराज मानधाता की आत्मा को मुक्ति एवं शांति दिलाऊंगा।
सावधान वानर, यदि आज तुम इसकी सहायता करते हुए पाए गए तो मैं सारे नियम भूलकर तुम्हारे नेत्रों के समक्ष क्षण भर में इसका वध कर दूंगा।
और रघुवंशी, यदि आज तू मेरा एक भी वार सह पाया तो उसे अपना सौभाग्य समझना।
तो तुम भी सुन लो राक्षस, आज यदि मेरा एक भी वार व्यर्थ गया तो मैं उसी क्षण अपनी पराजय स्वीकार करके तुम्हारे समक्ष अपने घुटने टेक दूंगा।
Hanuman ने जो भी प्रभु परशुराम से सीखा वो तो शत्रुघ्न को सिखा दिया। अब शत्रुघ्न को सफलतापूर्वक उस सीख का प्रयोग करना है।
रघुवंशी, मल्ल युद्ध में निपुण योद्धाओं के समान मुद्रा लेने से कुछ नहीं होता है। युद्ध में विजय प्राप्त करने के लिए युद्ध कला भी आनी चाहिए।
महाराज लवणासुर की, असुर सम्राट लवणासुर की, असुर सम्राट लवणासुर की, अपराजय लवणासुर की, अपराजय लवणासुर की।
संभव।
उठिए महाराज, अंत कर दीजिए इसका। उठिए महाराज, दंडित कीजिए इस रघुवंशी को।
ये कैसे संभव है?
देखा असुर, मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा हूं, फिर भी तुम चित्त पड़े हो।
एक ही दिन में इतना पारंगत कैसे हो गया ये?
ये धर्म की शक्ति है लवणासुर, जो अधर्म का विनाश करने के लिए एक ही दिन में इतनी सशक्त हो उठी है।
किंतु ये शक्ति मेरे समक्ष अधिक देर तक टिक नहीं पाएगी रघुवंशी। करो सामना।
बहुत हुआ, अब मैं तुम्हें धूल चटाता हूं रघुवंशी।
इस प्रकार किसी भी वस्तु को शस्त्र बनाकर पीछे से प्रहार करना तो युद्ध के नियमों के विरुद्ध है। लवणासुर, तुमने युद्ध के सर्वोच्च नियम का उल्लंघन किया है।
वानर, अपने नियमों का अनर्गल प्रलाप वहां करो जहां उनकी मान्यता हो।
अब इस आहत अवस्था में शत्रुघ्न भैया युद्ध कैसे करेंगे? इस असुर की विजय तो संसार के लिए महासंकट होगी। ये असुर सर्वत्र विनाश करेगा। मैं इस Ram काज में कैसे असफल हो सकता हूं?
शत्रुघ्न, अश्व जब नाकारा हो जाता है तो उसकी मृत्यु ही उचित है।
इसका प्रहार तो शत्रुघ्न भैया के लिए घातक सिद्ध हो सकता है।
वानर!
एक आहत योद्धा से युद्ध शौर्य नहीं कहलाता लवणासुर।
वानर, ये इसी युद्ध में आहत हुआ है और मृत्यु आहत होने के पश्चात ही आती है।
लवणासुर, कपट कभी भी विजयी नहीं हो सकता। तुम्हारे असुर सैनिक भी तुम्हें देख रहे हैं, उन्हें भी ज्ञात हो गया कि तुम बल से नहीं छल से विजय प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हो। युद्ध की ही इच्छा है तुम्हें, इतना साहस है तुम्हें, तो आओ मुझसे युद्ध क्यों नहीं करते तुम?
युद्ध और तुमसे, मैं एक राजा हूं, राजा, और राजा राज परिवार के योद्धाओं से ही युद्ध करता है, किसी किसी सेवक से नहीं।
सावधान राक्षस, सावधान! अपने शब्दों को सोच समझकर बोलो, कहीं ये शब्द तुम्हारे जीवन के अंतिम शब्द ना बन जाएं। जिन्हें तुम सेवक कह रहे हो वे किष्किंधा के युवराज हैं, प्रभु श्री राम के अनन्य भक्त हैं वो, उनके जीवन का अभिन्न अंग है वो, जिन्होंने अपने प्रभु श्री राम के लिए अपना राजपाट, अपना परिवार, अपना सर्वस्व त्याग दिया, सब कुछ न्योछावर कर दिया। जो राम काज को पूर्ण करने के लिए सदैव सहायक बनकर हमारे साथ रहते हैं, उनको कम आंकने की भूल न कर बैठना।
जाने दीजिए शत्रुघ्न भैया, जिसके साहस ने ही उसका साथ छोड़ दिया हो उसे और भयाक्रांत क्यों कर रहे हैं आप? कोई बात नहीं राजन, यदि आपको मुझसे भय है तो आप ऐसा कह दीजिए, मैं भी भयभीत योद्धा से युद्ध नहीं करता। मुझे युद्ध का आनंद ही नहीं आता।
भय मेरा दूसरा नाम है। मैं किसी से भयभीत नहीं होता हूं। वानर, ले जाओ अपने इस आहत राजा को और तुम आ जाओ और दिखाओ अपने दांव। फिर मैं तुम्हें भय से परिचित करवाता हूं।
लक्ष्मण, मुझे चिंता हो रही है। शत्रुघ्न का कोई समाचार आया क्या? कहीं वो किसी संकट में तो नहीं?
चिंता किस बात की भैया, जब शत्रुघ्न के साथ संकट मोचन महाबली hanuman है तो उस पर छाया कोई भी संकट कहां टिक सकेगा।
आओ वानर, देखते हैं तुम में कितना है सामर्थ्य जो मेरे समक्ष टिक पाओ। आओ! इस वानर से सावधानी पूर्वक युद्ध करना होगा।
तुम्हारे पांव और भुजाओं की गति देखकर मैं तुम्हारा अगला दाव समझ गया हूं असुर।
अरे, इस धूर्त वानर ने तो मेरा दांव ही विफल कर दिया। अब क्या करूं?
अब जो करूंगा मैं करूंगा।
हाँ, ऐसे तो ये वानर मुझे पराजित कर देगा। मुझे कोई उपाय कर इसका बल क्षीण करना होगा। ये वानर तो अति बलिष्ठ है, किंतु मैं भी लवणासुर हूं, लवणासुर। और कोई उपाय नहीं है। इस पर तो मुझे अपने दिव्य शूल का ही प्रयोग करना होगा, किंतु उसे तो मैं अभी उठा नहीं सकता। सूर्योदय तक इस वानर को उलझा कर रखना होगा।
क्या हुआ राजन? इस Ram भक्त से युद्ध करने पर आपका साहस छिन्न भिन्न हो गया क्या? कहीं आपका मनोबल तो नहीं टूट गया?
वानर, जीवन में प्रथम बार कोई योद्धा मेरे समक्ष आया है जो सामर्थ्य में मेरे समकक्ष है। तुम्हारी मल्ल युद्ध की निपुणता से मैं प्रभावित हूं वानर, किंतु ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जैसे अभी तक हम क्रीड़ा कर रहे थे, युद्ध नहीं। किंतु अब युद्ध होगा, युद्ध। अरे वानर, वार कर रहे हो या परिहास? सूर्योदय होने वाला है, अर्थात इसका अंत अब समीप है। आक्रमण!
हाँ हाँ, हम मिटा देंगे इन्हें।
हाँ, मिटा देंगे हम इन्हें। असुरों की जय होगी।
असुरों की जय होगी।
असुर सम्राट लवणासुर की
असुर सम्राट लवणासुर की जय। सैनिकों आक्रमण!
आक्रमण!
ये कहां गया? तो वो दुष्ट अवश्य अपना शूल लेने गया होगा।
hanuman जी, आप शीघ्र जाइए, उस दुष्ट को उसका शूल ना उठाने दीजिए। जिस प्रकार प्रभु श्री राम ने खरदूषण की सेना का सामना किया था, उसी प्रकार मैं भी इन दुष्टों को निपटा दूंगा।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
लवनासुर कहीं शूल न उठा ले।
अब देखता हूं उस Ram का भ्राता और उसका वो भक्त कैसे बचते हैं मुझसे। दुर्दशा कर दूंगा उनकी। हर हर mahadev.
अब भोलेनाथ का वो पवित्र शूल तुम्हारे अपवित्र हाथों में कभी नहीं आएगा, दुष्ट असुर।
मुझे वो शूल चाहिए, किसी भी अवस्था में मुझे वो शूल चाहिए।
नहीं लवनासुर, बहुत हुए तुम्हारे अधर्म कर्म। अब ये Ram भक्त hanuman तुम्हें शूल तक नहीं पहुंचने देगा।
नहीं, मुझे ये दिव्य शूल चाहिए, किसी भी अवस्था में मुझे चाहिए ये दिव्य शूल। मुझे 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 उस तक पहुंचना ही होगा।
जिस प्रकार तुम कुछ भी करके उस शूल तक पहुंचना चाहते हो, उसी प्रकार मैं ये Ram कार्य अभी इसी पल संपन्न करना चाहता हूं।
शत्रुघ्न भैया, मैं रघुकुल के इस अपराधी को पुनः आपके समक्ष ले आया। अब आप प्रभु श्री राम के दिए हुए दिव्य बाण से इस महापापी का अंत कर संसार को इसके अत्याचारों से मुक्त कीजिए।
रघुवंशी, तेरे इस तुच्छ बाण से मेरा कुछ हित नहीं हो पाएगा। अपितु मैं तुम दोनों का संहार करूंगा, संहार।
प्रतीत होता है हमारे पूर्वज प्रसन्न हो रहे हैं। ये तो अत्यंत शुभ संकेत है।
लवनासुर के वध के पश्चात अपने स्वामी की मृत्यु उपरांत ये दिव्य शूल मंदिर से बाहर क्यों आ गया?
क्या ये शूल बिना योद्धा के ही इतनी तीव्र गति से हम पर प्रहार करने के लिए हमारी ओर बढ़ रहा है? अब इस दिव्य शूल से अपनी रक्षा कैसे करें हम?
hanuman जी, ये दिव्य शूल तो आहत कर देगा हम दोनों को।
हे भोले बाबा, प्रणाम भोले बाबा। मुझे ज्ञात था कि मेरे भोले बाबा के रहते ये अधर्म नहीं हो सकता। आपको धन्यवाद प्रभु।
hanuman, धन्यवाद के पात्र तो तुम दोनों हो। तुम दोनों ने एक अधर्मी के हाथों से मुक्ति दिलाई मेरे दिव्य शूल को। वो पापी तो मेरे दिव्य शूल का दुरुपयोग ही कर रहा था।
प्रणाम यमदेव।
प्रणाम यमदेव।
इसकी मृत्यु से ही दिव्य शूल की मुक्ति संभव थी।
प्रभु, ये जो भी हुआ प्रभु श्री राम के प्रताप से ही हुआ, जो हम आपके दिव्य शूल की मुक्ति का कारण बने। हम तो मात्र प्रभु के कार्य को ही पूर्ण कर रहे थे।
अंततः हमारे पूर्वज महाराज मानधाता जी को स्वर्ग की प्राप्ति हो ही गई। hanuman ने अपना कार्य पूर्ण कर दिया। यही नहीं, शत्रुघ्न की सहायता करके उन्होंने रघुकुल की आन की रक्षा भी की।
रघुकुल की आन की रक्षा ही नहीं की तुम दोनों ने, Ram राज्य पर मंडराते हुए संकट को दूर किया है तुमने। संसार को अधर्म की परतंत्रता में नष्ट होने से बचाया है तुमने। hanuman, तुमने शत्रुघ्न को मल्लयुद्ध के कौशल सिखाकर संसार के समक्ष मल्लयुद्ध की उपयोगिता समक्ष की है। मेरा आशीर्वाद है तुम्हें। अब से मल्लयुद्ध की विद्या तुम्हारे नाम से जुड़कर ही जानी जाएगी।
जिस अखाड़े में तुम्हारी पूजा होगी उसी अखाड़े के योद्धा मल्ल युद्ध की विद्या में पारंगत हो पाएंगे।
आपकी कृपा के लिए आपको शत शत नमन भोले बाबा।
जिस अखाड़े में तुम्हारी पूजा होगी उसी अखाड़े के योद्धा मल्ल युद्ध की विद्या में पारंगत हो पाएंगे।
आपकी कृपा के लिए आपको शत शत नमन भोले बाबा।
हनुमत प्रतिमा कर स्थापित, shiva कर मथुरा खाड़ा सुशोभित। मल्ल विद्या के अब भगवान, shiva आशीष से बने हनुमाना। कपि मथुरा शत्रुघ्न को लाए, नगर अधिपति उनको बनाए। जनमानस सुमन बरसाई, जय जयकार कपीश गुंजाई।
ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला Ram भगत की। जय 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 रघुनंदन Ram, जय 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 महाबली hanuman.
मथुरा नरेश रघुवंशी महाराज शत्रुघ्न की। प्रभु, ये कल्पना थी मेरी? नहीं नहीं, कहीं माता sita इसी आभास के विषय में तो नहीं बोल रही थी।
जब लव कुश का प्रभु से भेंट करने का समय आएगा, तुम्हें इसका आभास हो जाएगा पुत्र hanuman.
कदाचित प्रभु का माता और लव कुश से मिलने का समय आ गया है। लव कुश से मिलकर मेरे प्रभु का सारा दुख मिट जाएगा। माता से पूछता हूं कि वो समय आ गया है क्या?
किन विचारों में खोए हैं hanuman जी आप? आश्रम निकट आ रहा है, ढोल नगाड़े बंद करवा दीजिए और स्मरण रहे, यहां से बिना रुके शांति से निकलिएगा, जिससे ऋषि और बालकों के कार्य में कोई बाधा ना पहुंचे।
उचित है शत्रुघ्न भैया। सैनिकों, ढोल नगाड़े बंद कर दो। किंतु मुझे तो जाना होगा मां।
महर्षि से मिलने, उन्हें हमारी विजय का समाचार तो दे दूं। अयोध्या में प्रभु भी तो प्रतीक्षा में होंगे, इसलिए शत्रुघ्न भैया आप सब अयोध्या की ओर निकल जाइए। मैं शीघ्र ही आकर आप सबसे मिल जाऊंगा।
उचित है।
कुटुंब वृद्धिं धन्य धान्य वृद्धिं स्त्रियश्च च मुख्या सुखमुतत्मं च श्रुत्वा शुभं काव्यमिदं महार्थं प्राप्तोन्नति सर्वां भुवि चार्थ सिद्धिं।
प्रभु अपने पुत्रों से मिलके प्रसन्न हो जाएंगे। इतने वर्षों से प्रभु के मुखड़े को सदैव विषादग्रस्त ही देखा है मैंने।
तो क्या मेरे प्रभु कभी मुस्कुराते भी नहीं हैं?
माता,
क्या मेरे रघुनंदन के श्रीमुख पर हास परिहास के कोई चिन्ह नहीं दिखाई देते? कैसे हैं मेरे रघुराई? बताओ ना hanuman, कभी वो अपनी सीते को स्मरण करते हैं?
माता, प्रभु देह हैं तो आप उनके प्राण हैं। आपकी स्मृतियां ही प्रभु के जीवन का आधार हैं। यंत्रवत सी हो गई है प्रभु की दिनचर्या, जिसमें कोई उल्लास नहीं, कोई प्राण नहीं। रात्रि में कुश आसन पर शयन, वर्षों पूर्व आपके छोड़े हुए पुष्प आज भी सूंघ कर आपके स्पर्श का आभास करते हैं प्रभु। आपके लगाए हुए पान के बीड़े आज भी अपने हृदय से लगाकर कक्ष के एक कोने में बैठे रहते हैं। प्रभु का जीवन जल बिन मीन सा हो गया है। ऐसा विछोह का दुख तो आपके लंका प्रवास के समय भी नहीं हुआ था माता। माता, और कब तक ये विछोह रहेगा? माता, अब तो लव कुश भी बड़े हो गए हैं।
जय Ram लखन संजान की जय, बोलो hanuman की।
तुम सत्य कह रहे हो hanuman. मेरे पुत्र बड़े हो गए हैं, अब तो समय आ गया है श्री राम की katha को जन कल्याण के लिए संसार के कोने कोने में पहुंचाने हो तो ये दोनों आश्रम से बाहर निकले।
माता, तो आप इसका शुभारंभ अयोध्या से ही कराइए। अयोध्या की गलियों में जब ये Ramayan गान करेंगे तो माता सबको आपकी अग्नि परीक्षा के बारे में ज्ञात होगा। प्रभु के आदर्शों और मर्यादाओं के बारे में जानेगी प्रजा। आप दोनों के महान त्याग को समझ पाएंगे सब। माता, फिर कोई अन्य आपके चरित्र पर उंगली नहीं उठा सकेगा।
किंतु hanuman, यदि मेरे स्वामी को ज्ञात हुआ कि।
माता, इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि प्रभु भी वर्तमान के सत्य से अवगत हों। सोचिए, यदि राजसभा में इन्हें गायन का अवसर मिल गया तो प्रभु अपने पुत्रों को अवश्य ही पहचान लेंगे और मेरे प्रभु को उनका बिछड़ा हुआ परिवार वापस मिल जाएगा।
उचित है hanuman, किंतु इसके लिए तुम्हें मेरी दो बातें माननी होगी।
माता, आदेश दीजिए।
तुम स्वयं इन दोनों की पहचान कभी उजागर नहीं करोगे और निकलने से पूर्व तुम मेरे दो पुत्र को अष्ट सिद्धि और नवनिधियों के दान दोगे, जिससे कि ये सारे कार्य कुशलता से कर सके और कठिन से कठिन परिस्थिति में भी सफलता पा सके।
माता, आप ही ने तो मुझे अष्ट सिद्धियां और नवनिधियां प्रदान की थीं। लवकुश को भी आप स्वयं ये सब कुछ दे सकती हैं माता।
hanuman, तुम अनुपम भक्त हो, अतुलित बल के धाम हो। जब तुम इन दोनों को ये सब कुछ प्रदान करोगे तब तुम्हारी भक्ति और शक्ति का अंश भी इन दोनों को प्राप्त हो जाएगा।
अवश्य माता, ऐसा ही होगा।
कपिदेवों का ध्यान जो धारे, इंद्र सहित सब देव पधारे। लव कुश अचरज मह पड़ी जाई, कपि तब अष्ट सिद्धि प्रदाई।
अनिमा महिमा इत्सवा वत्सवा गरिमा
तुम्हारा कल्याण हो पुत्र।
प्राप्ति प्रकम्या लव कुश दो तेज प्रदीप्ता हर्षित ममता मई माँ sita. Ram Siya Ram Siya Ram जय hanuman. हनुमत आह्वाने श्री लक्ष्मी बन निमित्त नवनिधि प्रदाई। पंकज शंख मगर व चमेली मणि नीलम इत्यादि भी देई। चक्षु खोली देखी हनुमाना देवता सबहु अंतर ध्याना। नभ सुमन वर्षा बरसाई sita लव कुश को दी बधाई। Ram Siya Ram Siya Ram जय hanuman.
इस असीम कृपा के लिए आपको सत सत नमन कपीश्रेष्ठ। आप तो अनुपम है कपीश्रेष्ठ।
तो पूछ लो,
आपने इतनी दुर्लभ सिद्धियां सहज ही हमें कैसे प्रदान कर दी? कौन है आप? क्या आपका हमारे साथ कोई संबंध जुड़ा है?
मैं कौन हूं और क्या संबंध है हमारा, उचित समय आने पर सब ज्ञात हो जाएगा तुम दोनों को। तब तक के लिए इतना ही जान लो कि धर्म पथ के अनुयायी तुम दोनों बालकों को ऐसी सिद्धियों का ज्ञान होना अति आवश्यक है। और जितना मैं अपने प्रभु से प्रेम करता हूं, उतना ही धर्म पथ के अनुयायियों से प्रेम करता हूं। माता, बालकों को संपूर्ण Ramayan कंठस्थ हो गई है। अतः अब Ram katha का प्रचार प्रसार आरंभ करने की आप आज्ञा दीजिए इन दोनों को। माता, इसका शुभारंभ आप अयोध्या से ही कराइए।
अयोध्या, प्रभु श्री राम की नगरी।
नगर नगर भारत में जाते, लव कुश Ram की katha सुनाते। वीणा नन्हे हाथ में धारे, वाल्मीकि संग अवध पधारे।
अयोध्या नगरी का मुख्य द्वार। नमन है अयोध्या की पावन धरती को। जय सिया राम।
प्रभु, प्रभु क्या हुआ? अकस्मात ही आप व्याकुल क्यों हो उठे?
hanuman, कदाचित किसी ने मेरा नाम पुकारा है। नन्हे बालकों सा स्वर था।
प्रभु का विषाद मिटाने के लिए, इनके चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए प्रिय लवकुश के नन्हे पांव अयोध्या में प्रविष्ट हो चुके हैं।
तुम स्वयं इन दोनों की पहचान कभी उजागर नहीं करोगे।
माता ने वचन लिया है मुझसे, यदि ये मुझे अयोध्या में देखेंगे तो पहचान जाएंगे कि मैं कौन हूं। नहीं नहीं, मैं माता को दिया हुआ वचन भंग नहीं होने दूंगा।
इस संकट में संकट मोचन हनुमत Ram से आ मिले।
sita को खोजे आशा के मुरझाए सुमन खिले।
लंका पहुँचे अवध बिहारी, दुष्ट दशानन को संहारी।
अग्नि परीक्षा तब दी माई, अवध नरेश बने रघुराई। सियावर रामचंद्र की जय।
लक्ष्मण, इन मुनि कुमारों के मधुर गायन ने हृदय को एक अप्रतिम सा सुख प्रदान किया है। इन्हें बुलाओ और विनती करो कि ये मेरे लिए पुनः ये गायन प्रस्तुत करें।
अवश्य भैया।
अच्छा है, इतने वर्षों में प्रथम बार भैया ने कोई इच्छा तो प्रकट की।
ये तो सुंदर नन्हे बालक, जितना इनके निकट जा रहा हूं उतनी ही आत्मीयता का आभास क्यों हो रहा है मुझे।
लक्ष्मण भैया, अर्थात प्रभु का बुलावा दोनों बालकों के लिए। अब तो प्रभु का अपने पुत्रों से मिलन निश्चित है।
प्रणाम।
मैं लक्ष्मण हूं, श्री राम भैया का अनुज। उन्होंने आपसे अनुरोध किया है कि क्या आप राजभवन में आकर Ram katha का गायन पुनः प्रस्तुत कर सकेंगे?
हाँ हाँ, हम अवश्य आएंगे।
जिस भवन को देखकर तुम दोनों अचंभित हो रहे हो ना, अब शीघ्र ही तुम भी यहीं पलोगे बढ़ोगे।
इन बालकों में ऐसा क्या है? ये जितने निकट आ रहे हैं, मेरे हृदय का स्पंदन उतना ही बढ़ रहा है।
लव, मेरा हृदय तो तीव्रता से स्पंदित हो रहा है। मेरा भी। जिनकी Ramayan हमने कंठस्थ की है, आज उन्हीं के सामने उन्हीं को सुनाना है। ना जाने क्या होगा, कैसे होंगे वो श्री राम। कुल के महान राजा श्री राम को हमारा प्रणाम। मेरा हृदय इनकी ओर क्यों खींचा चला जा रहा है?
ये कौन सा आकर्षण है जो मुझे इनकी ओर खींच रहा है?
अब तो शीघ्र ही प्रभु पहचान लेंगे अपने पुत्रों को।
कौन है ये नन्हे बालक? जैसे मुझसे कोई संबंध हो इनका। मेरे हृदय का स्पंदन जैसे इनके हृदय के स्पंदन से जुड़ रहा है।
ऐसी अनुभूति तो प्रथम बार हुई है, जैसे मेरे रोम रोम में बसे हो श्री राम।
अब तो शीघ्र ही वो क्षण आ जाए जब प्रभु का मिलन हो अपने पुत्रों से।
अपना मधुर गायन आरंभ करो मुनि कुमारों।
जी महाराज।
प्रथम गुरुवर वंदना, स्मरण करो श्री गणेश। नमन है माता शारदा, ब्रह्मा विष्णु महेश। ये Ramayan है रामचंद्र गुण धाम की।
ये Ramayan है रामचंद्र गुण धाम की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री Ram की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री Ram की।
श्री रघुवंशी दशरथ नृप के चार प्रतापी पुत्र है।
सबसे बड़े श्री रामचंद्र है, जिनके नाम सहस्त्र है।
ज्ञान वशिष्ठ से लेकर आए और ताड़का पे जय पाए।
हो शिव धनुष को सहज उठाई, sita पत्नी रूप में पाई।
ये धर्म katha है धर्म प्राण श्री Ram की।
ये धर्म katha है धर्म प्राण श्री Ram की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री Ram की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री Ram की।
तात वचन की लाज निभाने 14 बरस वनवास लिया।
पग पग क्षण क्षण sita ने उस कठिन समय में साथ दिया।
Ram पाठ सुरपनखा पढ़ाई, जिसका ravan था एक भाई।
लेने को प्रतिशोध वो आया, माँ sita को छल से चुराया।
इन बालकों के मधुर गान ने मेरे Ram की बाल्यावस्था को मेरे नेत्रों के समक्ष सजीव कर दिया है।
ये है Ramayan रामचंद्र गुण धाम की, सब सुधि जन करिए katha श्रवण।
ये katha है नीति धर्म के संग्राम की।
ये katha है नीति धर्म के संग्राम की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री राम की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री राम की।
इस संकट में संकट मोचन हनुमत Ram से आ मिले।
sita को वो खोजे आशा के मुरझाए सुमन खिले।
लंका पहुँचे अवध बिहारी, दुष्ट दशानन को संहारी।
अग्नि परीक्षा तब दी माई, अवध नरेश बने रघुराई।
अब और नहीं रोक पाऊंगा स्वयं को। अभी जाकर बालकों को बता देता हूं कि मैं कौन हूं।
ये katha है मर्यादा पालन अभिराम।
ये katha है मर्यादा पालन अभिराम की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री राम की।
सब सुधि जन करिए katha श्रवण श्री राम की।
अब प्रभु से अपने पुत्रों के मिलन का क्षण आ गया है।
प्रणाम प्रभु श्री राम।
प्रणाम प्रभु श्री राम।
धन्यवाद प्रभु।
कौन हो तुम दोनों? क्या नाम है तुम्हारे?
मेरा नाम कुश है और मेरा नाम लव है।
कुश, लव, लव, लव कुश, कुश, बहुत सुंदर नाम है तुम्हारे।
बहुत सुंदर।
प्रभु को तो आभास ही नहीं है कि उनके कोई पुत्र भी हैं और मैं माता को दिए वचन से बद्ध हूं। सब जानकर भी मैं प्रभु को सत्य से अवगत नहीं करा सकता। अब तो आशा है कि ये बालक ही कुछ ऐसा करें जिससे आज इन पिता पुत्रों का मिलन हो जाए। किंतु अब ये किन्हें ढूंढ रहे हैं?
क्या हुआ मुनि कुमारों?
किसे ढूंढ रहे हो?
प्रभु श्री राम, जिनके लिए आपके हाथों से शिव धनुष भंग हुआ, जिनके लिए शूर्पणखा की नाक काट दी गई, जिनके लिए खरदूषण को अकेले ही मृत्यु दे दी आपने, जिनके लिए लहरों पर राम सेतु बनाकर 100 योजन का समुद्र पार किया आपने, लंका गए ravan का वध किया आपने, वो पवित्रता की प्रतिमूर्ति देवी स्वरूपिणी माता sita कहाँ है?
ये कैसा प्रश्न पूछ लिया प्रभु श्री राम से लवकुश ने।
बताइए ना प्रभु श्री राम, आपकी अर्धांगिनी जो इस संपूर्ण अयोध्या की श्री समृद्धि और सुख का कारण थी, वो कहाँ है? उन महान त्यागमयी माता के चरण छूकर हम अपने भाग्य में वृद्धि करना चाहते हैं।
यदि इन बालकों को यह ज्ञात हुआ कि एक छोटी सी बात को लेकर माता का त्याग कर दिया है प्रभु ने, तो इन बालकों के कोमल हृदय पर न जाने क्या बीतेगी। कहीं इन दोनों Ram भक्तों की श्रद्धा न टूट जाए। मैं तो प्रभु के सुख के लिए ये कर रहा था, किंतु प्रभु कहीं और अधिक दुखी न हो उठे। क्या होगा जब इन बालकों को ज्ञात होगा कि माता sita ही इनकी वो माता है और प्रभु श्री Ram इनके पिता। अब क्या उत्तर देंगे प्रभु अपने ही पुत्रों के प्रश्न का?
कोई तो बताइए कि कहाँ है माता sita? बताइए ना आप सभी, माता sita कहाँ है? कहाँ है माता sita? बताइए ना। अयोध्या की पूरी राजसभा मौन क्यों है? क्या यहाँ ऐसा कोई नहीं है जो मुझे माता sita के बारे में बता सके? या फिर कुछ ऐसा है जो कोई हमें बताना नहीं चाहता? आप सबकी ये मलिन मुखमुद्राएं, झुके हुए शीश इस सत्य का संकेत है कि माता sita के साथ कुछ अनिष्ट हुआ है। बताइए ना प्रभु, क्या वो स्वयं अयोध्या छोड़कर चली गई या किसी ने उन्हें अयोध्या से बाहर भेजने का पाप किया है?
राजधर्म के निर्वहन के लिए मुझे sita का परित्याग करना ही होगा।
बताइए ना प्रभु, माता sita कहाँ है? क्या यहाँ ऐसा कोई नहीं है जो हमारे प्रश्न का उत्तर दे सके?
लवकुश पुत्र, राजसभा की गरिमा बनाए रखने के लिए कभी कभी कुछ प्रश्नों का अनुत्तरित ही छोड़ देना उचित होता है।
होगी तुम माता sita की भांति पवित्र, किंतु मैं राजा Ram नहीं हूं। पत्नी के प्रेम में राजा Ram तो दुर्बल हो गए हैं, जो महीनों भर पर पुरुष के यहां रही, अपनी स्त्री को पुनः स्वीकार कर लिया है।
लक्ष्मण, sita को ले जाकर गंगा के पार तामस नदी के घने वन में छोड़कर आना होगा तुम्हें।
पीर हृदय की किसको सुनाए, आज व्यथित रघुराई।
ये क्या हो गया? मैं तो प्रभु से उनके पुत्रों का मिलन कराना चाहता था, उनका सुख लौटाना चाहता था, किंतु प्रभु और अधिक दुखी हो जाएंगे ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं था।
तुम स्वयं इन दोनों की पहचान कभी उजागर नहीं करोगे।
कहाँ है माता sita? प्रभु श्री राम की अर्धांगिनी है माता sita, फिर उनके साथ क्यों नहीं थी वो? खुश, गुरुदेव जी ने हमें संपूर्ण Ramayan सिखाई है, अतः उन्हें तो ज्ञात होगा ही माता के बारे में। हाँ लव।
बालकों का कोमल मन प्रभु के निर्णय के सार को समझ नहीं सकता, इसलिए ना महर्षि कुछ बता पाएंगे और ना ही मैं। और अब ये प्रश्न बालकों के भावुक हृदय में शूल की भांति चुभता रहेगा।
सौभाग्य है मेरा कि महर्षि च्यवन स्वयं यहाँ पधारे, वो भी आज, जबकि आज ही के दिन मेरे पुत्र स्वामी से मिलकर आने वाले हैं। मैं व्यग्र हूँ ये जानने के लिए कि मेरे रघुनंदन अपने पुत्र को पहचान पाए हैं या नहीं। आ गए। ये तो प्रसन्न नहीं दिखाई दे रहे हैं, खीनता के चिन्ह हैं इनके मुख पर। पुत्रों, ये है महर्षि च्यवन।
महर्षि च्यवन, प्रणाम ऋषिवर।
कल्याण हो पुत्रों।
महर्षि च्यवन यहां पर?
माता ने बताया था कि आप भी श्री राम के भक्त हैं, तो आपको तो अवश्य ज्ञात होगा कि माता sita अयोध्या में क्यों नहीं है।
हमें कोई कुछ नहीं बता रहा, किंतु आज हम माता sita के बारे में सब जानकर ही रहेंगे। आपको सौगंध है हमारे शीश की ऋषिवर, बताइए क्या हुआ था माता sita के साथ? वो श्री राम की अर्धांगिनी होकर भी क्यों उनके साथ नहीं थी अयोध्या में?
महर्षि च्यवन ऋषि, अब क्या करेंगे ऋषिवर? यदि अभी इन्होंने सब बता दिया तो ये अबोध बालक कुछ अर्थ का अनर्थ न निकाल ले।
देवी sita का त्याग करना पड़ा प्रभु श्री राम को,
त्याग करना पड़ा? माता sita का त्याग?
ये क्या किया आपने ऋषिवर? क्या सोचेंगे ये श्री राम के बारे में? कैसे समझेंगे कि श्री राम को विवश होकर ऐसा करना पड़ा? कहीं माता के बारे में ना बता दें कि उनकी माता ही sita है। नहीं नहीं, ऋषिवर ऐसा नहीं करेंगे।
नहीं, श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम है, वो ऐसा नहीं कर सकते। माता sita के लिए उन्होंने समुद्र लांघा, ravan का वध किया। हृदय से प्रेम करते हैं वो माता sita से, फिर कैसे उन्हें स्वयं से विलग कर सकते हैं श्री राम?
क्योंकि प्रजा ने देवी sita पर अपवित्र होने का लांछन लगाने की भूल की थी।
अपवित्र? अग्नि परीक्षा देकर उन्होंने अपनी पवित्रता का प्रमाण दे दिया था, फिर कोई कैसे उन्हें लांछित कर सकता है?
वो देवी sita के पतिव्रत धर्म की अग्नि परीक्षा थी और ये राजा श्री राम के राजधर्म की अग्नि परीक्षा थी। राजा को अपनी प्रजा की इच्छाओं के समक्ष अपने सुखों का ही नहीं अपितु अपने परिजनों का भी त्याग करना पड़ता है। ऐसा करके प्रभु श्री राम ने आदर्श राजा की मर्यादा का उदाहरण प्रस्तुत किया है संसार के समक्ष।
नहीं, ये निष्ठुरता है, अनुचित किया है प्रभु कहलाने वाले श्री राम ने।
क्या सोचा था और क्या हो गया।
ये तो बड़ा ही अनर्थ हो गया। इन्हें ज्ञात नहीं है कि इनकी माता ही sita है। ऐसी स्थिति में भी ये इतने अधिक रुष्ट हैं प्रभु से, और जब इन्हें ये ज्ञात होगा कि इनकी माता के साथ ही ये सब हुआ है, तब कहीं ये अपने पिता से ही विद्रोह न कर बैठे, मिलन के स्थान पर शत्रुता न हो जाए।
जिन श्री राम ने अपनी उन अर्धांगिनी का त्याग किया जिन्होंने पग पग पर उनका साथ दिया, राजसी सुख त्याग कर वन वन भटकी, ravan से प्रताड़ना सही, किंतु अपने श्री राम के सम्मान में तनिक भी कमी नहीं आने दी उन्होंने। उनके द्वारा किया गया मेरा ये सम्मान स्वीकार नहीं है मुझे। हाँ, नहीं चाहिए हमें श्री राम का ऐसा सम्मान।
हमारा परिवार तो जुड़ने के स्थान पर इन मोतियों की भांति ही बिखर के रह गया है।
और क्या करूं मैं? कितनी मर्यादा का पालन करूं मैं? और क्या कराना चाहता है ये राजधर्म मुझसे? टूट कर बिखर चुका है ये राम। और कितनी पीड़ा सहनी होगी मुझे, कितनी पीड़ा।
श्री राम से संबंधित कोई भी वस्तु हमें नहीं चाहिए। हाँ, हमें नहीं चाहिए।
लव, कुश, त्रुटि हुई है तुमसे प्रभु श्री राम को समझने।
माँ, उन्हें प्रभु मत कहिए।
स्थिति तो और भी गंभीर होती जा रही है।
पुत्र, ऐसा नहीं कहते। वो तो
माता sita जैसी पतिव्रता का त्याग करने वाला प्रभु कहलाने के योग्य कदापि नहीं हो सकता। माँ, कल्पना करके तो देखिए, वो प्रभु राजभवन में बैठे हैं और उनकी अर्धांगिनी वो कैसे कैसे कष्ट सहकर अपना जीवन व्यतीत कर रही होंगी। जीवन भर का विश्वास तोड़कर कोई अपनी जीवन संगिनी को छोड़ दे तो कितनी पीड़ा होती है उस जीवन संगिनी के हृदय में। एक एक क्षण कैसे बिताती है वो, आपको देखकर इतना तो बोध हो ही गया है हम भाइयों को।
जानती हूँ तुम दोनों अब सब कुछ समझने लगे हो, परंतु तुम दोनों अब इतने परिपक्व नहीं हुए हो जो ये समझ सको कि एक राजा को राजधर्म निभाने में कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। प्रजा के कल्याण के लिए कैसे कैसे त्याग करने पड़ते हैं।
माँ, संसार के कल्याण के लिए उन्होंने जो किया वो प्रशंसनीय है, किंतु अपनी पत्नी के प्रति भी कुछ दायित्व था उनका, जिनका निर्वहन करने में वे असमर्थ रहे। फिर कैसे हम उन्हें प्रभु की श्रेणी में रखें?
पुत्रों, तुम दोनों जिन्हें अपना पिता मानने से अस्वीकार कर रहे हो, वो तुम्हारे अपने पिता हैं।
अब क्या होगा? कैसे जुड़ेगा मेरे प्रभु का परिवार? जब इन बालकों को सत्य का पता चलेगा तब कहीं कोई अनर्थ न हो जाए।
ये है Ramayan रामचंद्र गुण धाम की, सब सुधि जन करिए katha श्रवण।
Ram भक्त महाबली hanuman को जानना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें।